तो आपने देखा कि सचमुच हरि को भजय सो हरि का होई, और इस अयोध्या धाम में हरि का भजन लगातार हो रहा है। भगवान श्री राम के इस प्राण प्रतिष्ठा उत्सव की तैयारियां जोरों पर है और सबसे खास बात है कि इसमें सभी धर्म और संप्रदाय के लोग शामिल हैं। सिख जो समुदाय है वो विशेष तौर में इस उत्सव में भाग ले रहा है और उसको लेकर DDNews की टीम ने ब्रह्मकुंड गुरुद्वारा के सेवादार से खास बातचीत की। आइए आपको दिखाते हैं। भगवान श्री राम के प्राण प्रतिष्ठा के लिए तैयारियां जोरों पर हैं और उसको लेकर सिर्फ हिंदू समुदाय में ही उत्साह नहीं है, बल्कि जो दूसरे समुदाय के लोग हैं वो भी उतने ही उत्साहित हैं और ख़ास तौर पर जो सिख समुदाय है वो बेहद आह्लादित है, क्योंकि उसका भी इतिहास भगवान श्री राम के इस मंदिर से जुड़ा हुआ है। इस वक्त हम ब्रह्मकुंड गुरुद्वारा में श्री अयोध्या धाम में मौजूद हैं और यहाँ के सेवादार मोनिंदर सिंह सोढ़ी जी हमारे साथ मौजूद हैं। वो बताएंगे कि किस तरह से तैयारियाँ वो भगवान श्री राम की इस प्राण प्रतिष्ठा को लेकर के वो लोग कर रहे हैं। सबसे पहले तो इस गुरुद्वारे का थोड़ा सा इतिहास बताएं, कितना महत्वपूर्ण है ये अयोध्या में श्री राम और अयोध्या में उसी श्री ram mandir के पीछे का ये जो जन्मभूमि के पीछे का हिस्सा है ये गुरुद्वारा।
जी, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा, राम जन्मभूमि जो भगवान राम की जन्मस्थली है, इसके ठीक पश्चिम की तरफ ये गुरुद्वारा स्थित है, गुरुद्वारा ब्रह्मकुंड, जो एक बहुत ही रमणीक और बहुत ही पवित्र स्थान माना जाता है। पवित्र इस नज़रिए से माना जाता है क्योंकि सिख धर्म के तीन गुरु, गुरु नानक देव जी जो पहले गुरु थे, नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर जी और दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह जी महाराज यहाँ पे अपने चरण रख करके इस स्थान को पवित्र किया हुआ है।
भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, आप देख रहे हैं कि अयोध्या सज धज कर तैयार है। आप लोग किस तरह से इसमें अपने आप को जुड़ाव महसूस कर रहे हैं, कैसे एसोसिएटेड है इसके साथ?
हम आपको बताना चाहेंगे कि यहाँ पे जो 22 तारीख का कार्यक्रम है जो बहुत भव्य है, पूरी दुनिया से हर व्यक्ति हर तरीके से जुड़ने की कोशिश कर रहा है। कोई अपने श्रद्धानुसार कोई अगरबत्ती दे करके जा रहा है, कोई बर्तन दे करके जा रहा है। तो हमारे सिख समुदाय ने यहाँ पर ये घोषणा भी की है कि एक हफ्ते अनवरत यहाँ पे लंगर चलाया जाएगा। जो श्रद्धालु आएंगे, राम भक्त जो आएंगे, जो यहाँ पे मंदिर दर्शन करने के लिए जो कार्यक्रम में सम्मिलित होने आएंगे, उनको किसी तरीके का कष्ट ना हो और उसकी खुशी के लिए हम सिख समुदाय मिल करके यहाँ पे अखंड पाठ साहब रख रहे हैं, जो 20 तारीख से 48 घंटे का लगातार अनवरत पाठ होता है गुरु ग्रंथ साहब जी का, और वो पाठ 20 तारीख से 22 तारीख है, उसकी समाप्ति 22 तारीख को होगी और उसमें बढ़ चढ़ के सारे हिस्सा लेंगे और अनवरत लंगर चलेगा।
तो आपने सुना कि किस तरह से जो सिख समुदाय है वो आह्लादित है। यहाँ पर एक विशेष पाठ साहब का भी आयोजन किया जाएगा जो 20 तारीख से लेकर के 22 तारीख तक, यानी उसी दौरान किया जाएगा जब भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा होगी, और हफ्ते भर के लिए लंगर चलाया जाएगा कि, ताकि कोई भी राम भक्त जो है वो यहाँ जो आए वो भूखा न रह सके। कैमरामैन योगेश तिवारी के साथ निखिल सिंह, DDNews, श्री अयोध्या धाम।